Hello, this is Disha Namdev, welcome to Initiation Classes. आज मैं आपके सामने Railway Recruitment Cell यानी आरआरसी का लेटेस्ट नोटिफिकेशन लेकर आई हूँ। यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे कंप्लीट नोटिफिकेशन को। सेंट्रल रीजन NCR Allahabad के लिए अप्रेंटिस की जो पोस्ट है उसके लिए ये नोटिफिकेशन रिलीज़ हुआ है। टोटल यहाँ पर सोलह सौ चौंसठ पोस्ट है जिन पर भर्तियाँ होना है। ये जो अप्रेंटिस की सोलह सौ चौंसठ भर्तियाँ हैं ये अलग अलग ट्रेड्स के लिए की जाएंगी। आगे हम डिस्कस करेंगे ट्रेड वाइज कितनी पोस्ट अवेलेबल है। ओके, तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात कर लेते हैं Important Dates की। तो एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुके हैं दो नवंबर दो हज़ार इक्कीस से, जबकि अप्लाई करने की Last Date एक दिसंबर दो हज़ार इक्कीस है। फ़ी पे करने की Last Date भी एक दिसंबर दो हज़ार इक्कीस है। Application Fee की यदि हम बात करें तो General, OBC और इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के लिए यहाँ पर हंड्रेड रुपी एप्लीकेशन चार्ज है, जबकि SC ST category के लिए कोई एप्लीकेशन चार्ज नहीं है। ऐसे ही सभी कैटेगरी की जो फीमेल्स कैंडिडेट होंगी उनके लिए यहाँ पर कोई एप्लीकेशन चार्ज नहीं है। ओके, आगे आप देख सकते हैं यहाँ पर एज लिमिट की हम बात करें तो मिनिमम एज है फिफ्टीन ईयर और मैक्सिमम एज है twenty four years. As per rules age relaxation भी है, आप इस टेबल के थ्रू इसे समझ सकते हैं। ओके, यदि हम लोग बात करें एलिजिबिलिटी की तो हमने यहाँ पर अभी डिस्कस किया एज लिमिट को। अब हम देख लेते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। तो क्लास टेंथ पास आउट होना चाहिए मिनिमम फिफ्टी परसेंट के साथ, साथ ही साथ आईटीआई या एनसीवीटी का आपके पास में सर्टिफिकेट होना चाहिए। ध्यान रखें रिलेटेड ट्रेड से, जिस भी ट्रेड के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उस ट्रेड से आपने आईटीआई या एनसीवीटी का सर्टिफिकेट लिया हो। ओके, अब यहाँ पर हम डिवीजन वाइज वैकेंसीज को देखेंगे। जैसे सबसे पहले यहाँ पर प्रयागराज डिवीजन के लिए तीन सौ चौंसठ जो पोस्ट है उनका डिस्ट्रीब्यूशन दिया है। टेक्निकल फिटर की यहाँ पर तीन सौ पैंतीस, वेल्डर की थर्टीन, कारपेंटर की इलेवन और पेंटर की फाइव पोस्ट है। ओके, आगे देखेंगे आप RRC Prayagraj के लिए ही इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में। अभी हमने मैकेनिकल डिपार्टमेंट देखा था, अब इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में। तो यहाँ पर फिटर की टू हंड्रेड फोर्टी सिक्स, वेल्डर की नाइन, आर्मेचर वाइंडर की यहाँ पर फोर्टी सेवन, पेंटर की सेवन, आगे कारपेंटर की पाँच, टेक्निकल क्रेन की यहाँ पे हम बात करें तो आठ, मैकेनिस्ट की पंद्रह यानी फिफ्टीन और इलेक्ट्रिशियन की दो पोस्ट हैं। ओके, झांसी की यदि हम बात करें, झांसी डिवीजन में चार सौ अस्सी पोस्ट है, फिटर की टू हंड्रेड एटी सिक्स यानी दो सौ छियासी, वेल्डर की यहाँ पर इलेवन, इलेक्ट्रिशियन की एटी एट, मैकेनिक्स डी एल एस की यहाँ पर एटी फोर और कारपेंटर की इलेवन पोस्ट है। ओके, आगे देखेंगे RRC Prayagraj Act Apprentic के थ्रू ही यहाँ पर वर्कशॉप की यदि हम बात करें, झांसी वर्कशॉप के लिए यहाँ पर टोटल एक सौ पिचासी पोस्ट है, फिटर की एटी फाइव, वेल्डर की फोर्टी सेवन, एम एम टी एम की ट्वेल्व, स्टेनोग्राफर हिंदी तीन पोस्ट है, मैकेनिस्ट की इलेवन, पेंटर की सिक्सटीन, इलेक्ट्रिशियन की 11 पोस्ट है। ओके, आगे ऐसा आप देख सकते हैं आगरा डिवीज़न के लिए भी दिया हुआ है। फिटर की यहाँ पर 80 पोस्ट है, इलेक्ट्रिशियन की 125, वेल्डर की 15, मैकेनिस्ट की 5, कारपेंटर की 5, पेंटर की 5, हेल्थ सैनिटरी इंस्पेक्टर की 6। साथ ही साथ यहाँ पे आप आगे देख सकते हैं information and communication technology system maintenance की यहाँ पर 8 पोस्ट है, प्लम्बर की 5। साथ ही साथ यहाँ पर हम बात करें ड्रॉट्समैन सिविल के लिए यहाँ पर 5 पोस्ट है, स्टेनोग्राफर इंग्लिश की 4 पोस्ट है, वायरमैन की 13, mechanic cum operator electronic communication की 15, multimedia and web page designer की यहाँ पर 5 पोस्ट हैं। ओके, ये जो नोटिफिकेशन आपको शो हो रहा है आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं टेलीग्राम चैनल के थ्रू। टेलीग्राम चैनल के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। एक साल का यहाँ पे ट्रेनिंग पीरियड होगा, इस बीच आपको स्टाइपेंड भी मिलेगा। ओके, मोड ऑफ सिलेक्शन की यदि हम बात करें तो जैसा कि मैंने आपको बताया टेंथ क्लास पास आउट होना चाहिए मिनिमम 50% के साथ। साथ साथ रिलेटेड ट्रेड से आपने आईटीआई किया हो या फिर एनसीवीटी का आपके पास सर्टिफिकेट हो। किसी प्रकार का कोई रिटन एग्जामिनेशन यहाँ पर नहीं होना है, ना वाइवा होना है। ओके, ये आप लोग ध्यान रखें। डायरेक्ट जो कैंडिडेट्स अप्लाई करेंगे उनको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। ध्यान रखें जितनी वैकेंसीज है उनके डेढ़ गुना कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। यदि सेम मार्क्स वाले एप्लीकेंट है तो जो भी ओल्डर एज का होगा उसको पहले प्रेफरेंस दिया जाएगा, ये भी आपको ध्यान रखना है। जो फाइनल Merit List होगी वो प्रिपेयर की जाएगी यूनिट वाइज, ट्रेड वाइज और कम्युनिटी वाइज। ओके, जो भी आपके परसेंटेज होंगे उसके डिसेंडिंग ऑर्डर में। इन्फॉर्मेशन यूजफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और ऐसे ही अपडेट बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर दे। Thank you.